Hello everyone, myself Kritika and welcome back to Kritika BSc classes. So today talking about the diversity of life form. यहाँ पे आज हम Phylum Molluscs का लेक्चर 10 डिस्कस करने वाले हैं। बाकी के जो भी लेक्चर्स हैं वो ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं। उन सारे वीडियो के लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। एंड अगर साथ में आप प्लेलिस्ट भी चेक कर दें तो वहाँ पर भी आपको सारी वीडियो की लिंक मिल जाएगी। ओके, हमने ये जो सेशन स्टार्ट किया वो स्पेशली MSc Zoology entrance exams के लिए, जो भी स्टूडेंट 2022 में प्रिपरेशन करना चाहते हैं उनके लिए वीडियो काफ़ी हेल्पफुल है। अगर आप नीट का प्रिपरेशन कर रहे हैं या फार्मेसी का, तो उसके लिए भी वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आप जाकर इस वीडियो को देख सकते हैं। चैनल पे पहली बार विजिट करें, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए। एंड अगर आप हमारे TELEGRAM GROUP पे ज्वाइन होना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप जाकर वहाँ से हमें ज्वाइन कर सकते हैं। एंड आप हमारे टीचमेंट ऐप के Classroom ID Kritika Academy को भी ज्वाइन कर सकते हैं, जहाँ की डेली टेस्ट होते हैं जो कि आपके काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो चलिए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
So talking about phylum Mollusca, यहाँ पे आज हम Phylum Mollusca का general character, then classification और उसके कुछ एग्जांपल्स के बारे में डिस्कस करेंगे। ओके, सो यहाँ पे जो general characters के कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है, सबसे पहले उसको हम डिस्कस करेंगे, बाद में उसकी classification और उसके एग्जांपल्स को हम देखेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे अगर हम general characters की बात करें कि यहाँ पे general character कौन से इंपॉर्टेंट होते हैं, तो यहाँ पे अगर हम पॉइंट नंबर फर्स्ट की बात करें तो सबसे पहले पता है कि आपको जो लार्जेस्ट फाइलम होता है, सबसे फर्स्ट लार्जेस्ट फाइलम होता है वो आपका आर्थ्रोपोड होता है। बट यहाँ पे जो सेकंड लार्जेस्ट फाइलम होता है वो आपका Phylum Molluscs होता है। ठीक है, याद रखिएगा फर्स्ट जो फर्स्ट लार्जेस्ट फाइलम होता है वो आपका आर्थ्रोपोड होता है एंड जो सेकंड लार्जेस्ट फाइलम होता है वो आपका मोलस्कस होता है। ठीक है, which include the, ये क्या इंक्लूड करता है, soft body and shelled animals, यानी ये इनके मोलस्कस में कौन से आ, सबसे ज़्यादा एनिमल्स प्रेजेंट होते हैं, जो जो सॉफ्ट बॉडी के होते हैं वो और जो सेल्ड होते हैं वो एनिमल्स इस फाइलम्स में प्रेजेंट होते हैं। ओके, यहाँ पे अगर हम सेकेंड पॉइंट की बात करें तो मोलस्कर are the triploblastic होते हैं। क्या होते हैं? ट्राइप्लोब्लास्टिक होते हैं। ट्रू बी लैट्रिकल सिमेट्रिकल होते हैं। ठीक है, सिक्जोकोयल एंड अनसिगमेंटेड एनिमल्स होते हैं। ठीक है, ये कैसे होते हैं? अनसिगमेंटेड एनिमल्स होते हैं। ठीक है, अगर थर्ड पॉइंट की बात करें तो इनकी बॉडी कैसी होती है? इनकी जो बॉडी होती है वो अनसिगमेंटेड होती है। ठीक है, with variety of shapes and the covered with the calcareous cells. यहाँ पे क्वेश्चंस पूछता है कि इनकी बॉडी कैसी होती है, तो सबसे पहला पॉइंट जो बनता है आपका, इनकी जो बॉडी होती है वो अनसिगमेंटेड होती है। ठीक है, इनकी जो इनकी बॉडी का जो शेप होता है और जो ये कवर किस से किस कवर सेल से ये बना होता है, तो ये कैल्सिकेरस सेल से बना होता है। ठीक है, ये पॉइंट आपको काफ़ी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा कि इनकी जो बॉडी का सेल होता है वो किससे कवर्ड होता है, तो वो कैल्सिकेरस सेल से होता है। ओके, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट की बात करें तो coelom coelom is the reduce to the cavity of the nephridia, gonads and pericardium only.
यहाँ पे पूछ रहा है कि यहाँ पे क्लोम जो होता है वो किसमें रेड्यूस होता है, तो ये नेफ्रीडिया, गोनड एंड पेरिकार्डियम में ओनली ये क्लोम होता है, ठीक है, रेड्यूस करता है। ओके, यहाँ पे अगर Phylum Molluscs के रेस्पिरेशन की बात करें कि इनमें रेस्पिरेशन कैसे होता है, तो respiration is the usually by the feather like gills, जैसे कि cnidaria located in the mantle cavity which, which also help in the excretion pila, respiration by the pulmonary sac on land and the by gills in water. यहाँ पे क्या दे रहा है कि रेस्पिरेशन ये यूजुअली कैसे होता है, तो वो अक्सर गिल्स के थ्रू होता है, ठीक है, जैसे कि टीनीडिया, ठीक है, जो कि किस में लोकेट होता है, ये mantle cavity which is the also help the excretion. इनमें एक, इनकी जो कैविटी होती है वो किसमें हेल्प करती है, तो वो एक्सक्रीशंस में हेल्प करती है। पाइला में अगर हम पाइला की बात करें तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो पॉइंट होता है वो आपका पाइला ही होता है कि पूछा जाता है कि पाइला में रेस्पिरेशन कैसे होता है, तो पाइला में जो रेस्पिरेशन होता है पल्मोनरी सैक के द्वारा होता है, on the land by the gills in water. जैसे गिल्स के थ्रू इनके वाटर में जिस तरीके से ये रहते हैं, पाइला होते हैं, आपने देखा होगा जिसे घोंघा कहा जाता है, वो, वो उनकी जो रेस्पिरेशन होता है वो गिल्स में जो पल्मोनरी सैक में लैंड करता है तो वो गिल्स के थ्रू वाटर में होता है। ओके, यहाँ पे अगर इनके नर्वस सिस्टम्स की बात करें कि इनमें नर्वस सिस्टम किस तरीके से काम करता है, तो nervous system is the comprise in the there three या फोर पेयर, यहाँ पे आपका देयर होगा, ठीक है, देयर और थ्री या थ्री और फोर पेयर ऑफ या फोर पेयर ऑफ गैंग्लिया होता है, ठीक है। इनमें जो इनका नर्वस सिस्टम होता है वो थ्री एंड फोर पेयर्स में गैंग्लिया में होता है, ठीक है। यहाँ सर्कुलेटरी सिस्टम्स की बात करें तो circulatory system mainly open type होता है, blood with the blood with the amoebocytes, respiratory pigment in the copper containing होमी कॉपर कंटेनिंग हीमो डिजॉल्व किस में करता है, ये प्लाज्मा में, ठीक है, डिजॉल्व इन द प्लाज्मा. यानी इनका जो सर्कुलेटरी सिस्टम होता है मेनली ओपन टाइप पे होता है, जैसे कि ब्लड में, ब्लड में कहाँ कहाँ होता है, यहाँ पे ये पॉइंट आपको इम्पोर्टेंट है, इसे नोट डाउन कर लीजिएगा कि ये आपका किस में होता है, अमीबोसाइट में होता है। इनकी रेस्पिरेटरी पिगमेंट जो होता है वो कॉपर कंटेंट में होता है, किस में होता है आपका, कॉपर में होता है, ठीक है, जो कि हीमो जो कि हीमोसाइनिन में डिजॉल्व करता है, जो कि हीमोसाइनिन में डिजॉल्व होता है प्लाज्मा में। ओके, नेक्स्ट पॉइंट दिया है exchange of the gases take place the through gills called the cnidaria. यहाँ पे जो इनका जो गैस का एक्सचेंज होता है वो किसमें, जो गिल्स का जो एक्सचेंज करता है, इनका एक्सचेंज गैस होता है तो वो किसमें कॉल्ड होता है, तो कॉल्ड होता है तो वो टीनीडिया में होता है। ओके, नेक्स्ट पॉइंट दिया है they are usually dioecious, they they are mostly oviparous, fertilization में भी the external and internal होता है, यूजुअली डायोसियस होता है जो कि मोस्टली ओवीपैरस होता है, ठीक है। इनमें अगर फर्टिलाइजेशन की बात करें कि Phylum Molluscs में फर्टिलाइजेशन किस तरीके से होता है, तो जो फर्टिलाइजेशन होता है वो एक्सटर्नल एंड इंटरनल होता है। ओके, नेक्स्ट पॉइंट की बात करें, इनके डेवलपमेंट की बात करें कि Phylum Molluscs में डेवलपमेंट किस तरह यानी विकास किस तरीके से होता है, तो इनमें डायरेक्टली क्या होता है, डायरेक्टली और the throat free larval form होता है, जैसे कि like Trochophora, Veliger, Glochidium and etc. मतलब इनका जो डेवलपमेंट विकास होता है वो from like the larval form में होता है। जैसे कि क्वेश्चंस पूछता है अक्सर, ये फाइलम्स में क्या सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। मैंने जो इंपॉर्टेंट टॉपिक की वीडियो बनाई थी उसमें मैंने बताया था कि कौन कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक होते हैं। तो यहाँ पे अगर हम फाइलम फाइलम्स की बात करें, यहाँ पे ऑल फाइलम्स की बात करें तो फाइलम में सबसे ज़्यादा यहाँ पे इंपॉर्टेंट General character, classification, उसके एग्जाम्पल और इनके जो लार्वा होते हैं ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। तो ये जो पॉइंट आपका दिया ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो इसे कहीं पे भी नोट डाउन कर लीजिएगा इनका डेवलपमेंट किस तरीके से होता है। ओके, यहाँ पे अगर Phylum Molluscs के क्लासिफिकेशंस की बात करें तो इनका जो क्लासिफिकेशन होता है, molluscs are the classified into the six classes, यानी जो Phylum Mollusca होता है इसे सिक्स क्लास में डिवाइड किया गया है, ठीक है। यहाँ पे अगर हम फर्स्ट क्लास की बात करें कि फर्स्ट क्लास क्या आता है तो आपका मोनोप्लेकोफोरा होता है, ठीक है। इनके एग्जाम्पल्स की बात करें कि इनमें कौन से टॉपिक से सबसे ज़्यादा एग्जाम्पल्स आता है तो ये आपका नियोपिलाना होता है, ठीक है। फिर हम सेकेंड क्लास की बात करें कि सेकेंड क्लास क्या होता है तो एपेल्कोफोरा होता है, ठीक है। जहाँ की एग्जांपल्स की बात करें तो यहाँ पे आपका जो एग्जाम्पल होता है वो चैटोडर्मा होता है, ओके। यहाँ पे अगर हम थर्ड क्लास की बात करें तो पॉलीप्लेकोफोरा होता है, ठीक है। यहाँ पे अगर एग्जांपल्स की बात करें तो आपकी काइटेंस होते हैं, ओके। यहाँ पे फोर्थ क्लास की बात करें कि फोर्थ क्लास क्या होता है आपका, तो स्कैडोफोडा होता है, ठीक है। इस पे एग्जांपल्स की बात करें तो आपका डेटलियम होता है, ओके। यहाँ पे अगर क्लास फाइव की बात करें तो गैस्ट्रोपोडा होता है, ठीक है। इस पे एग्जांपल्स की बात करें तो पाइला एप्लीसिया होता है, ठीक है। यहाँ पे क्लास सिक्स की बात करें क्लास सिक्स क्या होता है, पैल्सीपोडा होता है, ठीक है। इसमें एग्जांपल्स की बात करें तो इन्यू होता है, ठीक है। यानी हमने यहाँ पे जो Phylum Molluscs की क्लासिफिकेशन डिस्कस की काफ़ी इंपॉर्टेंट है। मैं बार बार इसे आपको कहूँगी कि इन सारे जो क्लासिफिकेशंस होते हैं, General characters होते हैं, इनके लार्वा होते हैं, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं। इसे आप कहीं पे भी नोट डाउन करके रखिए, ठीक है। तो यहाँ पे हमने Phylum Molluscs के General character then उसके क्लासिफिकेशंस को डिस्कस कर लिया। अभी यहाँ पे हम एक इंपॉर्टेंट पॉइंट को डिस्कस करेंगे, उसके बाद उसके कुछ एग्जाम्पल्स के बारे में देखेंगे, ओके। यहाँ पे अगर हम Phylum Molluscs के इस पॉइंट को याद रखेंगे, पॉइंट में क्या कह रहा है, तो ये चीज़ काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर यहाँ से ही आपके कितने सारे क्वेश्चंस बन सकते हैं, अगर आप ध्यान से देखिए तो यहाँ पे आपके कई सारे क्वेश्चंस बन रहे हैं। पहली बात, यहाँ पे जो Phylum Molluscs है इनका लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशंस क्या होता है। आपने क्वेश्चंस अगर बीएचयू का क्वेश्चंस पेपर देखा है आपने या फिर डीयू का क्वेश्चंस पेपर देखा है तो बीएचयू के 2018 के क्वेश्चंस पेपर मैंने सॉल्व करवाया, फिर आपके पास होगा तो भी आप देख सकते हैं कि वहाँ पे पूछता है कि लेवल ऑफ बॉडी ऑर्गेनाइजेशंस क्या होता है। तो यहाँ पे जो इनका लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशंस होता है वो क्या होता है, आपका ऑर्गन सिस्टम होता है। याद रखिएगा जो Phylum Molluscs का जो लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशंस होता है वो आपका ऑर्गन सिस्टम होता है, ओके।
इनकी जो बॉडी होती है वो पूछता है ना किस तरीके की सिमेट्री होती है, क्या अनसिमेट्री होती है, अनसिगमेंटेड होता है, किस तरीके से होता है। तो इनका जो सिमेट्री होता है, यहाँ पे जो सिमेट्री होता है वो कैसा होता है, बी लेटरल होता है। कैसा होता है, बी लेटरल होता है। ओके, याद रखिएगा। यहाँ पे क्लोम्स की बात करें कि हर फाइलम में सारे जितने भी फाइलम्स हैं वहाँ पे सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो पॉइंट होता है वो क्लोम शब्द होता है कि क्लोम किस तरीके से यहाँ पे कौन से फाइलम्स में प्रेजेंट होते हैं। तो यहाँ पे अगर यहाँ पे अगर हम क्लोम की बात करें तो इसमें जो क्लोम होता है वो क्लोमेट होता है। ओके, यहाँ पे सिगमेंटेशंस की बात करें कि Phylum Molluscs में सिगमेंटेड का क्या प्रोसेस होता है, सिगमेंट प्रेजेंट होते हैं कि एब्सेंट होते हैं। तो यहाँ पे जो सिगमेंटेशंस होता है वो एब्सेंट होता है, यानी जो Phylum Molluscs होते हैं उसमें जितने भी उसमें जो एनिमल्स होते हैं उनका जो सिगमेंटेशंस होता है वो एब्सेंट होता है। ओके, नेक्स्ट पॉइंट की यहाँ पे बात करें कि इनके डाइजेस्टिव सिस्टम्स किस तरीके से काम करता है। यहाँ पे अगर इनके डाइजेस्टिव सिस्टम्स की बात करें कि इनका जो डाइजेस्टिव सिस्टम होता है उनका क्या प्रोसेस होता है, तो जो डाइजेस्टिव सिस्टम होता है वो कम्प्लीटली यहाँ पे कंप्लीट होता है। ठीक है, ओके। यहाँ पे नेक्स्ट पॉइंट की बात करें कि इनका सर्कुलेटरी सिस्टम कैसा होता है, क्या सर्कुलेटरी सिस्टम इनमें Phylum Molluscs के ऑल एनिमल्स में प्रेजेंट होता है या एब्सेंट होता है। तो यहाँ पे जो सर्कुलेटरी सिस्टम होता है वो जो Phylum Molluscs होते हैं उसमें प्रेजेंट होता है। ओके, रेस्पिरेटरी सिस्टम्स की बात करें कि यहाँ पे Phylum Molluscs में आपका रेस्पिरेटरी सिस्टम जो होता है वो प्रेजेंट होता है कि एब्सेंट होता है। तो यहाँ पे जो रेस्पिरेटरी सिस्टम होता है वो भी आपका प्रेजेंट होता है। ओके, क्लियर। यहाँ पे एक पॉइंट है आपका डिस्टिंक्टिव फीचर्स, यानी कौन सा यहाँ पे फीचर्स यहाँ पे इंपॉर्टेंट होता है। ठीक है, यहाँ पे मैं इसे रेड मार्क कर रही हूँ, इसे आप कहीं पे भी नोट डाउन करके रख सकते हैं क्योंकि ये पॉइंट ही काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ओके, सो यहाँ पे क्या इनका जो फीचर होता है, यहाँ पे जो फीचर्स इंपॉर्टेंट होते हैं इनमें सबसे ज़्यादा एक होता है ना कि हर किसी भी टॉपिक से एक सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक को यहाँ पे कवर करता है। तो यहाँ पे जो इनका फीचर्स होता है वो एक्सटर्नल स्केलेटन होता है। सेल यूजुअली किसमें, इनमें सेल यूजुअली इसमें प्रेजेंट होते हैं। ठीक है, तो इस पॉइंट को आप ध्यान में रखिएगा। यहाँ पे सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट की तरफ आते हैं जो कि है आपका एग्जाम्पल। जितने भी फाइलम्स होते हैं उनमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो टॉपिक्स होते हैं आपके एग्जाम्पल्स होते हैं, क्योंकि एग्जाम्पल से काफ़ी क्वेश्चंस, इन सारे एग्जाम्पल्स को आपको माइंड में सेट रखना होगा। ठीक है, यहाँ पे इमेज भी मैंने रखा है तो इमेज के थ्रू भी आप समझ सकते हैं कि किसका कौन सा इमेज होता है या कैसे होते हैं वो चीज़। ठीक है, एग्जाम्पल्स की तरफ आते हैं हम, जो कि है आपका नियोपिलाना, जो कि आपको पता है कि ये लिविंग फॉल्सेस होते हैं। क्या होते हैं? लिविंग फॉल्सेस होते हैं, जो कि ये क्वेश्चन से पूछा जाता है कि किसके बीच इनकी जो कनेक्टिंग लिंक होता है, कनेक्टिंग लिंक से आपका मिनिमम मैं अगर बात करूँ बी एच यू और डी यू यूनिवर्सिटी की, या फिर अदर आप किसी भी यूनिवर्सिटी नीट का प्रिपरेशन कर रहे हैं या फिर आप फार्मेसी का एंट्रेंस एग्जाम्स का प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो यहाँ पे क्वेश्चन पूछता है कि कनेक्टिंग लिंक आपको पता होगा किससे कौन सा कनेक्ट लिंक होता है। ठीक है, तो यहाँ पे ये क्वेश्चन पूछता है कि नियोपिलाना जो होता है वो किसके बीच की कड़ी होती है, यानी जो इनका connecting link between the Annelida and molluscs, यानी क्वेश्चन यहाँ पे बनता है आपका कि नियोपिलाना जो किसके बीच का कनेक्टिंग लिंक होता है, तो वो आपका एनालिडा एंड मोलस्कस के बीच का होता है। ओके राइट।
यहाँ पे सेकंड एग्जांपल्स की बात करें चैटोप्लेरा होता है जिसे कि हम काइटिन कहते हैं, ठीक है। इस ये कुछ कुछ इस तरीके का इसका इमेज होता है जो कि क्या होता है, coat of male shell of sea mysis होता है, ठीक है। यहाँ पे थर्ड एग्जांपल्स की बात करें तो लोलिगो होता है जो कि आपका स्क्वाड रेडुला इसमें एब्सेंट होता है, ठीक है। ये क्वेश्चन पूछता है कि रेडुला किस में एब्सेंट होता है, तो आपका लोगिलो में होता है, ओके। यहाँ पे नेक्स्ट एग्जांपल्स की बात करें तो डेंटिलम है जो कि tusk cell of the respiration by the mantle, इसमें जो रेस्पिरेशन होता है वो मेंटल के थ्रू होता है, ओके। यहाँ पे नेक्स्ट एग्जांपल आपका पाइला है जिसे कि एप्पल स्नेल कहा जाता है, आपको पता ही है। यहाँ पे जो कि एप्लाइशा है जिसे कि सी हेयर। यहाँ पे नेक्स्ट एग्जांपल्स की बात करें तो डोरिशो होता है जिसे कि सी लेमन कहते हैं। इसे सी लेमन क्यों कहते हैं, क्योंकि इनका जो इसका जो इमेज होता है, जो इनका आकार होता है वो लेमन की तरह, इनका जो कलर भी होता है वो नींबू की कलर की तरह होता है, इसे इस, इसलिए इसलिए इसे सी लेमन कहा जाता है। तो आप इसको डोरिशो को इस चीज़ की याद कर सकते हैं कि नींबू माइंड में सेट हो जाएगा कि इसे सी लेमन कहा जाता है, ओके। की बात कर टुर्बिनीला होता है जिसे कि हम शंख के नाम से जानते हैं, आपको पता होगा कि शंख तो सबको पता होगा कि शंख क्या होता है, ओके। यहाँ पे नेक्स्ट एग्जांपल्स की बात करें तो प्लानोविस होता है जिसे कि लेड स्नेल कहते हैं, ओके। यहाँ पे नेक्स्ट एग्जांपल्स की बात करें तो लिमनिया होता है जिसे कि लेड स्नेल कहते हैं, ओके। नेक्स्ट एग्जांपल है यहाँ पे पिनकेडा होता है जिसे कि हम पीरल्स ओस्टर कहते हैं, ओके। एंड उसके बाद जो एग्जांपल्स होता है आपका यूनियो होता है जिसे कि जिसे कि फ्रेश वाटर म्यूसल कहते हैं, ओके। उसके बाद आता है आपका टेरेटिडो होता है जिसे कि हम सिप वॉर्म कहते हैं, ओके। ऑक्टोपस होता है जिसे कि हम डेविल फिश के नाम से जानते हैं। ऑक्टोपस को आपको पता है कि डेविल फिश के नाम से जानते हैं। इनकी जो आर्म्स होती हैं यानी भुजाएं जो होती हैं वो एट होती हैं, याद रखिएगा ऑक्टोपस में एट आर्म्स होते हैं। इनमें जो सेल होती है वो एब्सेंट होती है, ओके। नेक्स्ट एग्जांपल से आपका सीपिया है जिसे कि हम कटल फिश कहते हैं। इनमें टेन इसमें जो आर्म्स होती हैं वो टेन आर्म्स होती हैं, ठीक है। इनकी जो भुजाएं होती हैं वो टेन होती हैं। इनमें जो सेल होता है वो इंटरनल होता है, कैसा होता है, इंटरनल होता है, ओके। तो यहाँ पे हमने Phylum Molluscs की general character, उसकी क्लासिफिकेशंस और उसके जो इंपॉर्टेंट एग्जांपल थे उसको मैंने सारा यहाँ पे डिस्कस किए। यहाँ पे जितने भी एग्जांपल्स को मैंने डिस्कस किए उससे जितने इंपॉर्टेंट पॉइंट थे मैंने उसको डिस्कस किए। मैं बार बार आपको यही कहूँगी वो सारे पॉइंट काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो उसे आप एंट्रेंस एग्जाम्स में आपसे काफ़ी सारे उससे क्वेश्चंस पूछ सकते हैं, ओके। सो आई होप कि हमने जो Phylum Molluscs का ये लेक्चर डिस्कस की वो आपको पसंद आया होगा। कोई भी डाउट हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई कर दूँ। वीडियो कैसा लगा ये भी मुझे आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। चैनल पर पहली बार विजिट करें चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए। एंड अगर आप हमारे TELEGRAM GROUP पे ज्वाइन होना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप जाकर वहाँ से हमें ज्वाइन कर सकते हैं, जहाँ की मोस्ट इंपॉर्टेंट डेली क्विजेस होते रहते हैं, वो क्विजेस होते हैं वो आपके एंट्रेंस एग्जाम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। एंड साथ में हमने टीचमेंट ऐप पे भी अपने क्लासरूम मेरी आईडी है Kritika academy के नाम से, वहाँ पे भी मैं डेली टेस्ट करवाती हूँ, जो कि वो टेस्ट जो होगा वो आपका बिल्कुल ही अलग है।
उसको अगर आप उस सिर्फ टेस्ट को फॉलो करते हैं, यहाँ पे आप MSc zoology entrance exam को क्वालिफाइड कर सकते हैं। उस एंट्रेंस एग्जाम से पहले मैं आपका पूरा syllabus कंप्लीट करवाऊंगी। ओके, एंड आप हमारे टीचमेंट ऐप की Classroom ID Kritika academy को ज्वाइन कर सकते हैं, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। TELEGRAM GROUP का भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। एंड अभी तक हमने जितने भी लेक्चर डिस्कस किए उन सारे वीडियो के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। सो मिलते हैं जल्द ही नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, thanks for the watching.